जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देव राधा ट्रस्ट, सत्यवाणी चैनल, मोक्षदा एकादशी, या फिर इसको गीता जयंती भी बोला जाता है। मोक्षदा एकादशी का तात्पर्य है मोह का नाश करने वाली है, इसलिए इसे मोक्षदा एकादशी कहा जाता है। द्वापर युग में इसी दिन भगवान श्री कृष्ण ने कुरुक्षेत्र में गीता का ज्ञान दिया था, अतः इस दिन गीता जयंती भी मनाई जाती है। मोक्षदा एकादशी के दिन मानवता को नई दिशा देने वाली गीता का उपदेश हुआ था। तो इस एकादशी जो है मोक्षदा एकादशी की व्रत पूजा की कुछ विधि होती है। तो इस दिन जो है भगवान श्री कृष्ण, महर्षि वेदव्यास और श्रीमद् भागवत गीता का पूजन किया जाता है। और व्रत से एक दिन पूर्व दशमी तिथि को दोपहर में एक बार भोजन करना चाहिए। रात्रि में भोजन नहीं किया जाता है। एकादशी के दिन प्रातःकाल उठ करके स्नान करें और व्रत का संकल्प लेना चाहिए। संकल्प लेने के बाद भगवान श्री कृष्ण जी की पूजा करना चाहिए। उन्हें धूप, दीप, नैवेद्य आदि जो षोडश उपचार पूजा होती है वो पूजा करना चाहिए। वहीं रात्रि में भी पूजा और जागरण करना चाहिए। एकादशी के अगले दिन द्वादशी को पूजन के बाद जरूरतमंद व्यक्ति को भोजन व दक्षिणा दान देनी चाहिए। इसके बाद भोजन ग्रहण करके व्रत खोलना चाहिए। यानी इसका महत्व सिंपल सा है कि हम जितना भोजन का त्याग करते हैं, अन्न का त्याग करते हैं, उतना अन्न हमें किसी दूसरे व्यक्ति को, जरूरतमंद व्यक्ति को, भूखे प्यासे व्यक्ति को, गरीब व्यक्ति को, भिखारी व्यक्ति को भोजन कराना होता है, तो ही आपकी ये एकादशी व्रत फलित होती है। केवल भूखे रहने से काम नहीं चलता है, दान देना भी अनिवार्य होता है। और भूखे रहने के साथ साथ ऐसा नहीं कि आप हमेशा व्रत उपवास से संबंधित चीजों को खाते पीते रहो, ऐसा भी नहीं होना चाहिए।
तो मोक्षदा एकादशी इस व्रत के प्रभाव से मनुष्य के पूर्वजों को मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो जिनके यहाँ पर पितृ दोष हो, जिनके यहाँ पर सपने में पितृ आते रहते हो, जिनको सपने के अंदर काले सांप दिखाई देते रहते हो, जिनके घरों में पक्के मकान होने के बावजूद छोटे छोटे काले सांप के बच्चे निकले निकल, निकलते रहते हो और दिखते रहते हो, तो ऐसे मनुष्यों को ये एकादशी व्रत अवश्य करना चाहिए। यानी कि उनके पूर्वज जो है अभी मोक्ष के लिए भटक रहे हैं। तो इस व्रत मोक्षदा एकादशी के व्रत से पूर्वजों को मोक्ष की प्राप्ति होती है, उन्हें सुख मिलता है, उन्हें कर्मों के बंधन से मुक्ति मिलती है। वहीं इस बात, इस व्रत को करने से मनुष्य के पापों का नाश भी होता है। ऐसे तो कोई भी व्रत उपवास करिए, पापों का नाश अवश्य होगा। इसलिए हमारे यहाँ व्रत उपवास का नियम बताया गया है। और मान्यता है कि इस दिन भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन जी को गीता का उपदेश दिया था, संदेश दिया था। इसलिए इस उपलक्ष्य में मोक्षदा एकादशी पर गीता जयंती मनाई जाती है। श्रीमद् भागवत गीता एक महान ग्रंथ है। सिर्फ ये लाल कपड़े में बांध करके रखने के लिए नहीं है, बल्कि उसे पढ़ करके उसके संदेशों को आत्मसात कर लो। और जो मनुष्य गीता जी के संदेश को आत्मसात कर लेता है तो शायद वह मनुष्य अपना सांसारिक जीवन बनाएगा ही नहीं। इसीलिए हमारे यहाँ पर स्कूलों में श्रीमद् भागवत गीता को नहीं पढ़ाया जाता है, क्योंकि कोई मनुष्य यदि भागवत गीता के हर श्लोक का अर्थ को समझ करके यदि अपनी जिंदगी में आत्मसात कर ले तो वह साधु संत त्यागी तपस्वी बन जाता है। तो भागवत गीता के चिंतन से अज्ञानता दूर होती है। इस आने जाने जो है, आना जाना मतलब मनुष्यों के जन्म होना मृत्यु होना, इस आवागमन के चक्कर से भी मुक्ति मिल जाती है और आत्मज्ञान की ओर अग्रसर होता है, यानी उसे आत्मज्ञान की प्राप्ति होती है। इस श्रीमद् भागवत गीता के पढ़ने से और सुनने से जीवन को एक नई प्रेरणा मिलती है। वहीं इस दिन श्रीमद् भागवत गीता भगवान श्री कृष्ण और महर्षि महर्षि वेद व्यास का विधि पूर्वक पूजन करके गीता जयंती को मनाया जाना चाहिए। इसकी एक कथा भी है।
कि एक समय गोकुल नगर में वेखानस नामक राजा राज्य करता था। तो एक दिन राजा ने स्वप्न में देखा कि उसके माता पिता नरक में दुख भोग रहे हैं। स्वप्न देखा, क्योंकि सपनों में पितरों का दिखना ही एक तरीके से पितृदोष की उत्पत्ति कहलाता है। और अपने पुत्र से उद्धार की याचना कर रहे हैं। अपने पिता की यह दशा देखकर राजा व्याकुल हो गया, चिंतित हो गया। प्रातःकाल जब राजा उठा तो राजा ने ब्राह्मणों को बुलाकर अपने स्वप्न का भेद बताया और भेद पूछा। तब ब्राह्मणों ने कहा कि हे राजन, इस संबंध में पर्वत नामक मुनि के आश्रम पर जाकर अपने पिता के उद्धार का उपाय पूछो। तो राजा ने ऐसा ही किया। जब पर्वत मुनि ने राजा की बात सुनी तो वे चिंतित हो गए। उन्होंने कहा कि हे राजन, पूर्व जन्म के कर्मों की वजह से आपके पिता को नरकवास प्राप्त हुआ है। इसीलिए कहते हैं कि अच्छे कर्म करो ताकि कष्ट की प्राप्ति नहीं हो और मरने के बाद नरक नहीं देखना पड़े और अगले जन्म के लिए फ़ाइल को तड़पना नहीं पड़े। तो अपने पूर्वजों के पाप कर्मों की वजह से उन्हें नरक में भोगना पड़ रहा है। अब तुम मोक्षदा एकादशी का व्रत करो और उसका फल अपने पिता को अर्पित करो तो उनकी मुक्ति हो सकती है। राजा ने मुनि के कथनानुसार ही मोक्षदा एकादशी का व्रत किया और सुयोग्य जनेऊधारी त्रिसंध्या करने वाले ब्राह्मणों को भोजन कराया, दक्षिणा दी, वस्त्र आदि इत्यादि से उनको प्रसन्न किया और आशीर्वाद प्राप्त किया। इसके बाद व्रत के प्रभाव से राजा के पिता को मोक्ष की प्राप्ति हुई। यह है मोक्षदा एकादशी के व्रत की कथा।
तो जिन जिन मनुष्यों के यहाँ पर, जैसा मैंने कहा है, पितृदोष हो, कष्ट हो, परेशानी हो, दुख हो, पैसा नहीं आ रहा हो, ज्यादा ऋणी हो गए हो, मकान नहीं बन पा रहा हो, बच्चों की शादी नहीं हो पा रही हो, या फिर पढ़ लिख गए परंतु सर्विस नहीं लग रही हो, सपने में पितृ नजर आते हो, सपने में सांप नजर आते हो, ऐसी समस्या हो तो समझो पितृदोष है। ऐसे मनुष्य के जितने भी परिवार के सदस्य होते हैं, बच्चे और बुजुर्ग को छोड़ दीजिए जो बीमारी है उनकी वजह से उन्हें गोली दवाई लेना पड़ती है तो अन्न खाना पड़ता है, उनको छोड़ दीजिए, बाकी सब मनुष्यों को सभी एकादशी व्रत करना चाहिए। जय माता दी, जय मां कामाख्या। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम क्लीं कृष्णाय नमः। ओम लक्ष्मी नारायण नमः। ओम विष्णुवे नमः। ओम कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुभवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्। ॐ पुण्डरीकाक्षाय विद्महे गरुडवाहनाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं राम राम वनारमे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।